हेलो फ्रेंड्स, अगर आपके भी किसी प्लांट की Leaves Curl हो रही हैं या मार्जिन से ऐसे ख़राब हो रही हैं या फिर उन पर ऐसे येलो ब्राउन स्पॉट्स हो रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूज़फुल रहेगी, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको प्लांट्स की इन सभी प्रॉब्लम्स के रीज़न्स और उनके इजी सॉल्यूशंस बताऊंगी। इसके अलावा वीडियो के एंड में मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे मैंने अपने इस मोतिये के प्लांट की इन प्रॉब्लम्स को ठीक किया है। तो वीडियो एंड तक देखिएगा। अब वीडियो शुरू करते हैं। तो प्लांट्स की Leaves Curl होने के फोर मेन रीजंस होते हैं। पहला रीज़न है प्लांट को सफिशिएंट पानी का ना मिलना। बहुत से प्लांट्स की Leaves तब कर्ल हो जाती हैं जब उनकी सॉइल ड्राई हो जाती है और उन्हें पानी की ज़रूरत होती है। तो इसे ठीक करना तो बहुत ही आसान है, आपको बस प्लांट को पानी देना है और पानी मिलने के कुछ घंटों के अंदर ही प्लांट्स की Leaves नॉर्मल हो जाएंगी। Leaf Curling का दूसरा रीज़न है पेस्ट इन्फेस्टेशन। कुछ इंसेक्ट्स जैसे एफिड्स और वाइट फ्लाइज प्लांट्स की न्यू और यंग Leaves से प्लांट जूस सक करते हैं, जिसकी वजह से वो Leaves Curl होने लगती हैं। तो इसे ट्रीट करने के लिए और इंसेक्ट्स को प्लांट से हटाने के लिए आप प्लांट्स पर इंसेक्टिसाइड स्प्रे करें। घर में ही ईज़िली अवेलेबल चीज़ों से एक इफ़ेक्टिव इंसेक्टिसाइड बनाने और उसे यूज़ करने का तरीका मैंने पहले एक video homemade insecticide for plants में बताया हुआ है। अगर आप वो वीडियो देखना चाहें तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Leaves Curl होने का तीसरा रीज़न है बहुत ज़्यादा गर्मी और हीट। ज़्यादा गर्मी में लीव से वाटर लॉस, जिसे ट्रांसपीरेशन कहते हैं, वो बढ़ जाता है। तो इस वाटर लॉस को कम करने के लिए बहुत से प्लांट्स की Leaves Curl हो जाती हैं। तो इसका सॉल्यूशन तो यही है कि आप अपने प्लांट्स को ज़्यादा हीट से बचाएं और उन्हें अच्छे से पानी दें। फोर्थ रीज़न है कैल्शियम डेफिशिएंसी। जब किसी प्लांट में कैल्शियम की कमी हो जाती है तो उसमें Leaves Curling, Leaves का ऐसे मार्जिन से ख़राब होना और Leaves पर ऐसे येलो ब्राउन स्पॉट्स आना, ये सभी या इनमें से कोई एक या दो सिम्टम्स दिखने लगते हैं।
अब प्लांट्स में कैल्शियम डेफिशिएंसी भी तीन वजह से हो सकती है। पहली वजह है अंडर वाटरिंग। प्लांट्स में कैल्शियम सॉइल से leaves तक रूट्स के थ्रू सिर्फ पानी से ही ट्रांसपोर्ट होता है। तो जब किसी प्लांट को सफिशिएंट अमाउंट में पानी नहीं मिलता तो सॉइल में प्रेजेंट कैल्शियम उसकी leaves तक नहीं पहुंच पाता, जिस वजह से उस प्लांट में कैल्शियम की कमी हो जाती है और उसकी Leaves कर्ल होने लगती हैं। तो इस वजह से हुई कैल्शियम डेफिशिएंसी को ठीक करने के लिए आपको प्लांट को अच्छे से और तब तक पानी देना है जब तक कि पानी उसके ड्रेनेज होल से बाहर ना आने लगे। कैल्शियम डेफिशिएंसी की दूसरी वजह होती है एसिडिक सॉइल। अगर सॉइल एसिडिक हो जाए तो उसमें प्रेजेंट कैल्शियम ऐसी फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है जिसे प्लांट्स एब्जॉर्ब नहीं कर सकते और इसी वजह से उनमें कैल्शियम की डेफिशिएंसी हो जाती है। तो इसका सॉल्यूशन ये है कि सबसे पहले तो जिस प्लांट में Leaf Curling और लीफ नेक्रोसिस हो रही है उस प्लांट की सॉइल टेस्ट करें और अगर टेस्ट करने पर सॉइल एसिडिक आती है तो उसे न्यूट्रल बनाएं। अगर आपके पास सॉइल टेस्ट करने के लिए पीएच मीटर नहीं है तो परेशान मत होइए, क्योंकि घर पर ही ईज़िली अवेलेबल चीज़ों से सॉइल टेस्ट करने और सॉइल की पीएच एडजस्ट करने के करके उसे न्यूट्रल बनाने के मेथड्स मैंने पहले वीडियोस में बताए हुए हैं। अगर आप वो वीडियोस देखना चाहें तो उन वीडियोस के लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हैं। कैल्शियम डेफिशिएंसी की तीसरी वजह है सॉइल या पॉटिंग मिक्स में कैल्शियम की कमी होना। तो इसे ट्रीट करने के लिए आपको सॉइल में कैल्शियम ऐड करना होगा और कैल्शियम का सबसे ईजिली अवेलेबल सोर्स है चॉक। अब चॉक को आप दो तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। पहला तरीका है कि आप प्लांट की स्टेम के पास ऐसे होल करें और फिर उस होल में चॉक को डालकर सॉइल से कवर कर दें। और दूसरा तरीका है कि आप ग्रेटर की हेल्प से चॉक का ऐसे पाउडर बना लें और फिर इसमें पानी मिलाकर इसे प्लांट को दे दें और फिर नेक्स्ट डे सॉइल की ऐसे थोड़ी गुड़ाई कर दें ताकि चॉक पाउडर सॉइल में अच्छे से मिक्स हो जाए। इन दोनों तरीक़ों में से ये दूसरे वाला तरीका बेटर है क्योंकि इसे सॉइल में, इससे सॉइल में कैल्शियम फटाफट मिक्स हो जाता है। अगर आपके घर में एग्स यूज़ होते हैं तो आप एग शेल्स का भी पाउडर बनाकर यूज़, उसे भी ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं।
अब मैं आपको बताती हूँ कि ये Calcium fertilizer आपको कितनी क्वांटिटी में यूज़ करना है और कितने दिनों के बाद आप इसे दोबारा यूज़ कर सकते हैं, और ये भी कि आपको कैसे अपने प्लांट्स की Curling Leaves का रीज़न पता करके उसे ट्रीट करना है। ये देखिए, मेरे इस मोतिये के पौधे में Leaf Curling, लीफ नेक्रोसिस और येलो ब्राउन स्पॉट्स, ये सभी प्रॉब्लम्स हैं। अब क्योंकि मैं इसको प्रॉपरली और टाइमली पानी देती हूँ तो सफिशेंट पानी का ना मिलना या अंडर वाटरिंग तो रीज़न नहीं हो सकता। और ये देखिए, इस पर कोई पेस्ट भी नहीं है, तो इसका मतलब है कि कैल्शियम डेफिशिएंसी ही इसकी प्रॉब्लम्स की वजह है। अब इसमें कैल्शियम डेफिशिएंसी का क्या कारण है? क्या इसकी सॉइल एसिडिक हो गई है या फिर इसकी सॉइल में कैल्शियम की कमी हो गई है? ये जानने के लिए मैंने इसकी थोड़ी सी सॉइल ली और उसे टेस्ट किया, और टेस्ट करने पर ये देखिए सॉइल एसिडिक नहीं आई, तो इसका मतलब है कि इसकी सॉइल में कैल्शियम की कमी हो गई है और इसे Calcium fertilizer की ज़रूरत है, तो इसलिए मैंने इसे Calcium fertilizer दे दिया। अब अगर बात करें कि Calcium fertilizer कितनी क्वांटिटी में यूज़ करना है, तो ये डिपेंड करता है आपके प्लांटर के साइज़ पर। अब जैसे कि मेरा ये प्लांटर जो कि सिक्स बाय फोर इंच का है, इसमें मैंने एक बारी में एक चौक का पाउडर पानी में मिक्स करके दिया है। आपका प्लांटर जितना बड़ा हो आप उसी के अकॉर्डिंग दो या तीन चौक का पाउडर एक बारी में दे सकते हैं। आप अपने प्लांट्स को ये फर्टिलाइज़र हर हफ्ते एक बार दीजिए और तब तक दें जब तक कि प्लांट में न्यू आने वाले Leaves हेल्दी और ठीक ना आने लगे। मैंने अपने इस प्लांट को तीन बार ये Calcium fertilizer दिया है और ये देखिए अब इसमें बिल्कुल हेल्दी न्यू Leaves आ रही हैं। हेल्दी न्यू Leaves का मतलब है कि अब इसकी कैल्शियम डेफिशिएंसी ठीक हो गई है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा तो Please like करें, शेयर करें और मेरे channel को SCRIBE करें। Thank you and happy gardening.